English से रिलेटेड सभी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी क्लिक करें फॉर मोर इंफॉर्मेशन।
हेलो दोस्तों, आज का जो वीडियो है उसमें हम बात करने वाले हैं class 9 के English सब्जेक्ट का जो आठवां लेसन, यानी कि देखा जाए तो सातवां लेसन आपको 2021 में नहीं आएगा जो आपका एग्ज़ाम होगा तो उसके लिए है। और उसके बाद जो एग्ज़ाम होंगे जैसे 2022 के तो, तो उसके लिए मैं अलग से वीडियो बना दूंगा, लेकिन 2021 में आपका सातवां लेसन नहीं आएगा, इसलिए मैं वो नहीं दे रहा हूँ। मैं डायरेक्ट आठवें लेसन, आठवें लेसन पे आ गया हूँ। और उसमें भी दो लेसन, दो मतलब दो पार्ट हैं और चैप्टर का नाम है Reach For the Top। इसमें दो पार्ट है। पहला हम पार्ट देख रहे हैं santosh Yadav, यानी कि सिंपल एक स्टोरी है कि भाई santosh Yadav कौन थे, कौन नहीं थी, क्या कर, क्या उन्होंने किया था, ये सब कहानी हम पढ़ेंगे। मतलब वो कहानी है, उसमें हम questionanswer जो लिखे हुए हैं questionanswer को सॉल्व करने की कोशिश किया जाएगा। शॉर्ट questionanswer होंगे, ये 25 वर्ड्स के क्वेश्चंस होंगे मिनिमम। कोशिश किया जाएगा 25 वर्ड, लेकिन ज़रूरी नहीं है 25 वर्ड के आसपास से कोई क्वेश्चन हो सकता है वो छोटा हो, कोई क्वेश्चन थोड़ा बड़ा हो जाए। और अगर आपको ये मतलब जो मैं बताऊंगा, हो सकता है इसमें से कई क्वेश्चन आपको लगा हो, ये डाउट लगे, तो आप मुझसे वो पूछ सकते हो। अदरवाइज आपके टीचर, आपने जो पढ़ाया आपके टीचर ने, मतलब स्कूल में, कोचिंग में, तो आप उसको भी फॉलो कर सकते हो बड़े आराम से। जो आपको समझ में आए वो फॉलो करो। चलिए पहला question, what is the name of the protagonist, मतलब protagonist of the story. Protagonist कहने उसे कहते हैं जो कहानी जिस, जिसके बारे में कहानी बात हो रही हो, यानी कि कहानी किसके बारे में बात कर रही है। What unique achievement did she make, और कौन सा एक यूनिक मतलब कि एक स्पेशल अचीवमेंट, आ, आ, उन्होंने प्राप्त किया या उन्होंने बनाया। तो the name of the protagonist of the story is Santosh Yadav. Santosh Yadav इस स्टोरी की प्रोटैगनिस्ट हैं, ये लड़की का नाम है। She has scaled Mount Everest twice, उन्होंने अचीव किया है माउंट एवरेस्ट दो बार। तो एक आप काम कर सकते हो, यहाँ क्वेश्चन did में पूछा था, यानी पास्ट इंडेफिनिट, मैंने गलती से इसको बदल दिया है प्रेजेंट परफेक्ट। तो आपको कुछ करना नहीं है, आपको बस हैज़ काट देना है, बाकी सब सही है। आपको बस हैज़ काट देना है, हैज़ मत लिखना, मैं ध्यान नहीं दिया, मैंने हैज़ लिख दिया, हैज़ नहीं रहेगा। ही she scaled Mount Everest twice, ये आंसर होगा, आप इस हैज़ काट देना। Second question, what type of dresses did Santosh prefer to wear, किस प्रकार के कपड़े संतोष पसंद करती थी पहनना। तो Santosh prefer to wear shorts, shorts पहनने का उनका मन करता था, मतलब वो प्रेफर करते थे। प्रेफर मतलब होता है कि तवज्जो देना, किसी चीज़ को एक स्पेशल तवज्जो देना। जैसे मान लो कि आपको, आपके सामने दाल रखी हो और आपके सामने सब्जी रखी हो, तो आप किसको प्रेफर करते हो, दाल को कि सब्जी को? तो वही मतलब यहाँ मतलब है कि प्रेफर करना, मतलब एक चीज़ को आप ज़्यादा तवज्जो देते हो। तो आप यहाँ लिखा है कि संतोष प्रेफर करती थी शॉर्ट पहनना। ये देखो, ये बहुत सिंपल बोला गया तो 25 वर्ड का हुआ नहीं, क्योंकि ये क्वेश्चन ही ऐसा कुछ है। सिंपल पूछा है कि किस प्रकार के कपड़े वो पसंद करती थी या प्रेफर करती थी, उसका आंसर जाएगा वह छोटे कपड़े पहनना पसंद करती थी।
Third question, how many sibling sibling did Santosh have? Santosh के पास कितने सिबलिंग यानी कितने भाई बहन थे? How many brothers and how many sisters in all were they? कुल मिलाकर कितने भाई और कितने बहन थे? इसका आंसर हो जाएगा संतोष हैड सिक्स सिबलिंग, संतोष के छह भाई बहन थे। शी हैड फाइव ब्रदर, मतलब उनके पांच भाई थे, एंड अ सिस्टर और एक बहन थी। Fourth question, Santosh parent were affluent land owner. देखो एफ्लुएंट मतलब होता है अच्छे खासे, यानी कि अमीर बोल सकते हो कि संतोष के माता पिता अच्छे खासे लैंड ओनर थे। Then why did they not send her to a good school? तब उन्होंने उसे अच्छे स्कूल मतलब संतोष को अच्छे स्कूल में क्यों नहीं भेजा? इसका आंसर होगा due to the prevailing custom in the family Santosh prevent Santosh parent due to prevailing custom यानी जो पुराने जिनकी रीति रिवाज चले आ रहे थे, अर्थात जो पुराने घर के जो रीति रिवाज चले आ रहे थे फैमिली के, उसी कारण संतोष फैमिली, संतोष के जो पेरेंट्स थे, फैमिली भी लिख सकते हो पेरेंट भी लिख सकते हो, कोई भी, संतोष के जो पेरेंट थे did not send her to a good school, इसलिए वो संतोष को अच्छे स्कूल में नहीं भेजा बल्कि बगल में ही एक सरकारी स्कूल में उन्होंने भेज दिया, सरकारी या बोल सकते हो छोटे स्कूल में उन्होंने भेज दिया। Fifth question, what happened to the to most of the girl in Santosh village when they were sixteen? जब वो सोलह साल की होती थी तो अधिकतर महिला, अधिकतर लड़कियों के साथ क्या होता था संतोष के गांव में? तो क्या होता था, most of the girls in in Santosh village, Santosh के गांव में अधिकतर जो लड़कियां थी यूज टू गेट मैरिड, वो शादी कर लिया करती थी व्हेन दे वर सिक्सटीन, जब वो सोलह साल की होती थी तब वो शादी कर लिया करती थी सोलह साल में ही। Six question, what condition of her marriage did she put before her parents? अपने माता पिता के सामने उन्होंने कौन सा कंडीशन रखा कि भाई ये करोगे तभी मैं शादी करूंगी, तो कौन सा कंडीशन था वो देखते हैं। द कंडीशन शी पुट, जो कंडीशन उन्होंने पुट किया, यहाँ पुट मतलब ये पुट वो आपका सेकेंड फॉर्म है, बिफोर हर पेरेंट्स अपने माता पिता के सामने, इज दैट वो यह है कि she did not get a proper education. If she, यदि यहाँ इफ मतलब की नहीं, यहाँ इफ मतलब यदि है, if she did not get a proper education, अगर उन्हें अच्छी पढ़ाई नहीं मिलेगी, she would no she would never marry, वो कभी शादी नहीं करेंगी। यानी उनको अगर अच्छी अगर पढ़ाई मिली, एक अच्छा शिक्षा मिला, तभी वो शादी करेंगी। Seventh question, when did her parents agree to pay for her education? कब उनके माता पिता ने पिता ने अग्री कर लिया कि हाँ कि वो एजुकेशन के पैसे देंगे। पहले उन्होंने अग्री नहीं किया था, पहले वो माने नहीं थे, पहले उन्होंने कहा कि जाओ अपने पैसे का अपने पैसे का जाओ पढ़ो, हम पैसा नहीं देंगे। लेकिन कुछ ऐसा हुआ जिसके कारण उनके माता पिता मान गए। क्या? Her parent agreed to pay for her education when she inform them, जब माता पिता उसके अग्री हो गए, मान गए। व्हेन जब she inform them, जब उन्होंने मतलब संतोष ने उन्हें इंफॉर्मेशन दी, यानी उन्हें सूचना दी ऑफ हर प्लान, जो उनका प्लान था कि भाई ये करना है वो करना है, जब उन्होंने ये बताया to earn money by working part time to pay her school fees, अपने स्कूल फीस जमा करने के लिए जब उन्होंने अपना प्लान बताया कि वह पार्ट टाइम वह काम करेंगी पैसा कमाने के लिए ताकि वह स्कूल फीस दे सके, तब उनके माता पिता ने अग्री किया कि हाँ चलो मैं हम तुम्हारे पैसे देंगे एजुकेशन के। Eight question, what was the name of the school at Jaipur that she joined? कौन सा स्कूल का नाम था जयपुर में जहाँ पर ये ज्वाइन हुई थी, मतलब जहाँ पर इन्होंने एडमिशन लिया था। Also tell the name of the hostel where she lived, और उस हॉस्टल के नाम भी बताइए जहाँ पर वो रहीं। तो बहुत छोटा आंसर है, the name of the school was Maharani College, जो स्कूल का नाम था वो महारानी कॉलेज था at Jaipur that she join, जहाँ पर वो ज्वाइन हुई थी, जहाँ उनको उन्होंने एडमिशन लिया था, उस स्कूल का नाम था महारानी कॉलेज, या सिंपल महारानी कह सकते हो। The name of the hostel was, hostel का क्या नाम था? कस्तूरबा, वेयर she lived, जहाँ वो रहती थी, मतलब जहाँ उन्होंने वो रही, उसका नाम था हॉस्टल का Kasturba hostel. Eighth question, sorry ninth question, what did her hostel face, मतलब जो उनका हॉस्टल था वो क्या फेस करता था। यहाँ फेस करने मतलब है किसका सामना करता था, यह ये लड़ाई की बात नहीं हो रही, मतलब जैसे होता था कि तुम्हारे घर का चेहरा किधर है, इसका मतलब होता है तुम्हारा गेट किधर खुलता है, बोलते हैं मेरा गेट ईस्ट में खुलता है, वेस्ट में खुलता है, या मेरे घर के सामने जो है जंगल है, मेरे घर के सामने बिल्डिंग है, मेरे घर के सामने बड़ा सा सड़क है। तो वही यहाँ फेस मतलब यहाँ मतलब यही है कि जो हॉस्टल था वो कहाँ मतलब हॉस्टल का जो गेट था या जो द्वार था वो कहाँ दिखता था आगे की तरफ। And what use what use she what गलती हो गया, what she use होगा, वो मैंने <laughs> गलती से अब यूज्ड पहले लिख दिया है और शी बाद में, तो इसका हो जाएगा what she use to watch from her room, और वो रूम रूम से क्या देखती थी, मतलब वो जो उनका हॉस्टल था, हॉस्टल का चेहरा किधर था और वो आ, क्या देखा करती थी, ये क्वेश्चन है। तो उसका आंसर होगा her hostel face the Aravalli hills, जो उनका हॉस्टल था वो अरावली हिल्स यानी अरावली के जो पहाड़ थे वहाँ वहाँ अरावली के पहाड़ हॉस्टल का के गेट का चेहरा था। अर्थात ऐसे कह सकते हो अगर आप हॉस्टल के गेट पे खड़े हो जाओ तो आपको सामने क्या दिखेगा, अरावली की हिल्स यानी अरावली के बड़े बड़े पहाड़ दिखेंगे। She she use to watch villagers from her room, वो गांव वालों को अपने रूम से देखती थी। गोइंग अप द हिल, वो क्या कहते थे, वो ऊपर हिल की तरफ जाते थे। एंड सडनली और अचानक वैनिशिंग आफ्टर अ वाइल, और कुछ समय के बाद वो वैनिश यानी ख़त्म हो जाते थे। यहाँ मतलब है कि नहीं दिखते थे, अर्थात वो जो लोग जाते थे पहाड़ पे चढ़ते हुए वो बाद में कुछ समय बाद वहाँ पर दिखते नहीं थे अचानक।
ठीक, तो दो क्वेश्चन था। पहला क्वेश्चन था कि हॉस्टल क्या फेस करता था या कहाँ फेस करता था, तो इसका आंसर हो जाएगा अरावली हिल्स को, को फेस करता था। और दूसरा क्वेश्चन था कि वो क्या देखा करती थी अपने रूम से, तो वो अपने रूम से गांव वालों को देखा करती थी जो ऊपर हिल की तरफ जाते थे और अचानक वैनिश यानी गायब हो जाते थे या ख़त्म हो जाते थे कह सकते हो कुछ समय बाद। Tenth question, what did she ask the mountaineer? Mountaineer उन्होंने कौन सा प्रश्न पूछा? And what was what was a pleasant surprise to her, और कौन सा उनका प्लेजेंट यानी बहुत ही आनंद में आश्चर्य उनको हुआ। पहला क्वेश्चन क्या है कि उन्होंने माउंटेनियर से पूछा क्या, माउंटेनियर कैसे बोलते हैं जो पहाड़ पे चढ़ते हैं, पहाड़ पर चढ़ने वाले लोगों को हम माउंटेनियर कहते हैं, और उनको कौन सा अच्छा सरप्राइज मिला। तो she asked the mountaineer if I could join them. उन्होंने पूछा कि क्या वो ज्वाइन कर सकती हैं, गलती हो गया मुझसे, क्या गलती हुआ है, इफ़ आई नहीं होगा वहाँ शी होगा, मैंने डायरेक्ट लिख दिया, गलती हो गया उससे, ये गलती हो गई है तो थोड़ा चेक कर लीजिएगा, यहाँ शी होगा, she could होगा, इफ़ के बाद आई नहीं होगा, शी होगा। तो she asked the mountaineer if she could join them and the pleasant surprise to her that they answered in the affirmative. और जो सरप्राइज उन्हें मिला, मतलब कि आनंद, आनंदमयी आश्चर्य उनको ये हुआ कि they answered in the affirmative, इसका मतलब होता है उन्होंने हाँ में जवाब दिया, या बोल सकते हो कि सकारात्मक जवाब दिया। And motivated her to take to climbing, और क्या कहते हैं संतोष को मोटिवेट किया, प्रोत्साहन दिया कि वो क्लिम्बिंग करे। ठीक है, तो ये उनके लिए क्या था, सरप्राइज था, सुखद सरप्राइज कि एक तो उन्होंने कहा कि हाँ, पहले उन्होंने पूछा कि क्या वो ज्वाइन कर सकती हैं, और दूसरा जो क्वेश्चन था उसका ये था कि भाई वो तो उन्होंने जो उन्होंने पूछा उसका आंसर उन्हें क्या मिला, हाँ अफर्मेटिव यानी कि सकारात्मक मिला, और उन्होंने मोटिवेट भी किया, उन लोगों ने संतोष को मोटिवेट भी किया चढ़ने के लिए, क्लाइंबिंग करने के लिए। तो यहाँ एक गलती हुई है, आई की जगह शी होगा, कर लीजिएगा। Eleventh question, how did she manage to join in a course in Uttara Uttarkashi? Uttarkashi में कैसे उन्होंने मैनेज किया, मतलब कैसे वो ज्वाइन हुई ये पूछ रहा है। और what was the name of the institute she joined, और वो कौन, क्या नाम था इंस्टीट्यूट का जहाँ जहाँ वो ज्वाइन हुई थी, कहाँ पर, उत्तरकाशी में। तो इसका आंसर हो जाएगा she manage to join in a course in Uttarkashi by saving money. पैसे बचा कर उन्होंने उत्तरकाशी में कोर्स का कोर्स ज्वाइन किया और वहाँ पढ़ी वो। फिर दूसरा क्वेश्चन है what was the name of the institute she joined, और कौन सा वो इंस्टीट्यूट, इंस्टीट्यूट मतलब कौन सी संस्था थी जहाँ से वो ज्वाइन हुई थी। The name of the institute she joined was Nehru Institute of Mountaineering, जहाँ पर पढ़ाई होती है, जहाँ पर आप सिखाया जाता है आपको कि माउंटेन पर आप कैसे चढ़ो। तो वहाँ पर इन्होंने अपना इंस्टीट्यूट मतलब इंस्टीट्यूट पे ज्वाइन हुई थी वहाँ पर वो अपने पैसे बचाकर।
Twelfth question, after joining the Uttarkashi institute what did she do every year? Uttarkashi जब उन्होंने ज्वाइन किया उत्तरकाशी इंस्टीट्यूट में तो वो हर साल क्या करती थी या प्रत्येक साल वो क्या करती थी? तो after joining the Uttarkashi institute, मतलब उत्तरकाशी इंस्टीट्यूट में ज्वाइन होने के बाद she went on on expedition every year. Expedition मतलब यहाँ का मतलब है कि वो थोड़ा घूमने बोल सकते हो या वो चढ़ने जाती थी, चढ़ाई करने जाती थी हर साल, प्रत्येक वर्ष। At what age did she scale Mount Everest? कौन से उम्र में उन्होंने स्केल कर लिया? देखो स्केल मतलब होता है मापना। यहाँ आप जब पहाड़ पर चढ़ते हो तो पहाड़ पे आप क्या करते हो, एक तरीके से आप माप ही रहे होते हो, चढ़ाई तो कर रहे हो लेकिन एक तरीके से आप माप रहे होते हो। इसलिए माउंट एवरेस्ट या किसी पहाड़ पर आप जब चढ़ते हो तो उसके लिए हमेशा वर्ड यूज होता है स्केल। तो at what age did she scale, कौन से उम्र में वो स्केल की थी माउंट एवरेस्ट पे। How was this event remarkable, और कैसे ये जो इवेंट था, ये जो घटना हुई थी वो कैसे रिमार्केबल यानी कि एक प्रतीक बन गई थी या बोल सकते हो यादगार बन गई थी। तो इसका आंसर हो जाएगा she scale Mount Everest at the age of twenty. बीस साल की उम्र में वो सोचो सोचो जरा आप, बीस साल की उम्र में वो माउंट एवरेस्ट पे चढ़ गई। This event was remarkable as she was the youngest woman in the world to achieve the feat. वो जो फीट मतलब वो जो उपाधि थी, वो जो उनको माउंट एवरेस्ट चढ़ने की उपाधि मिली, एक तरीके से बोल सकते हो उपाधि मिली होगी, वो ये थी कि वो सबसे यंगेस्ट मतलब सबसे युवा महिला थी जो पूरी दुनिया में, मतलब कई लोग तो पहले माउंट एवरेस्ट चढ़े थे लेकिन कोई इतनी छोटी उम्र में नहीं चढ़ा था, और ख़ासकर महिला। तो ये सबसे यंगेस्ट वुमेन थी जो जिन्होंने इतनी ऊंची ऊंचाई प्राप्त की थी बीस साल की उम्र में। लेकिन अब वो टूट गया है। मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए कि अब सबसे कम उम्र में चढ़ने वाली महिला कौन है माउंट एवरेस्ट पर, जरूर बताइएगा मुझे। Fourteen question, what thing impressed her seniors, कौन सा चीज़, कौन सी चीज़ इम्प्रेस की यानी प्रभावित की उनके सीनियर्स को। देखो जब वो कैंप के लिए गई होंगी, ऐसा तो नहीं है सब क्लासमेट गए होंगे, कोई सीनियर गया होगा, कोई जूनियर गया होगा। यानी जैसे मान लो गेस करो कि आप लोग class 9th में हो तो मान लो कि आप टूर पे टूर पे गए तो पता चलता है कि वहाँ क्लास ट्वेल्थ के बच्चे हैं, क्लास इलेवेंथ के बच्चे हैं, class 9th के बच्चे हैं, क्लास एट के बच्चे हैं। तो यहाँ मतलब ये कौन सी चीज़ इम्प्रेस की उनके सीनियर को। And what thing made her dear to her fellow climber. Fellow fellow मतलब होता है यहाँ साथी, क्लाइंबर मतलब होता है चढ़ने वाले। तो जो उनके साथी चढ़ने वाले थे उनके लिए उन्होंने क्या ऐसा कुछ किया कि वो डियर हो गई यानी प्रिय हो गई। यहाँ दो क्वेश्चन पूछा है। पहला क्वेश्चन पूछा है कि सीनियर उनसे प्रभावित क्यों थे, और दूसरा पूछा है कि उन्होंने ऐसा क्या किया कि जो इनके साथी थे वो मतलब उनके लिए यह प्रिय हो गई।
तो इसका आंसर होगा Santosh Yadav climbing skills, physical fitness and mental strength impress her senior. जो santosh Yadav की क्लाइंबिंग, क्लाइंबिंग बोल सकते हैं, कई लोग उसको क्लाइंबिंग कहते हैं, कई लोग क्लाइंबिंग, नॉर्मली क्लाइंबिंग, जो उनकी क्लाइंबिंग स्किल थी यानी चढ़ाई करने की जो उनकी अंदर कला थी, फिजिकल फिटनेस और जो उनके शारीरिक, स्वस्थ, स्वस्थ थी, एंड मेंटल स्ट्रेंथ, क्योंकि आप इतनी ऊंचाई पे चलते हो तो आपको मानसिक रूप से आपको तैयार होना पड़ता है। जैसे मान लो आप, जैसे हम, हम ही लोग मान लो चार, चार तल्ले पे चढ़ते हो या जब आप बिल्डिंग में जाते हो, बिल्डिंग से जब नीचे देखते हो कितना डर लगता है। और सोचो वो तो आठ, आठ हज़ार मीटर यानी कि आठ किलोमीटर ऊपर गई होंगी, तो उनको कितना मेंटल स्ट्रेंथ चाहिए होता है। तो इस बात से सीनियर इंप्रेस हो गए। Her concern war for other and desire to work together, उनका जो कंसर्न यानी चिंतित होती थी दूसरों के लिए, जैसे मान लो कोई बीमार हो गया या किसी का तबीयत ख़राब हो गया या बोल सकते हो कि आ, किसी को चोट लग गई, तो उसको लेकर कंसर्न करना and desire to work together, और ये इच्छा रखना है कि हम सब साथ में काम करेंगे। ऐसा नहीं कि मैं अकेले जाऊंगी, मैं जी जाऊंगी या इन लोगों को मैं पीछे छोड़ दूंगी, ऐसा कुछ भाव उनके अंदर नहीं था। और इसी कारण with them made her dear to her fellow climber, इसीलिए जो उनके साथी जो जितने भी आ, बोल सकते हो पर, पर्वतारोही थी, यानी जो पर्वत चढ़ते हैं उसे बोलते हैं पर्वतारोही, आ, आ, वो बहुत प्रभावित हुए थे और वो प्रिय हो गई थी। क्या, किस लिए? कि वो हमेशा सबको साथ में लेकर चलती थी। Fifteen question, in 1992 what happened to two of her climber, दो क्लाइंबर के साथ क्या हुआ उन्नीस सौ बानवे में, ये क्वेश्चन है। तो इसका आंसर हो जाएगा इन इन 1992, उन्नीस सौ बानवे में one climber died at the South Col. देखो जैसे हम एरिया नहीं होता है तो वैसे ही पहाड़ों पर चढ़ते हो तो आपको अलग अलग एरिया दिया जाता है या अलग अलग नाम दिया, दे दिया जाता है उस एरिया का। तो उस एरिया का मतलब जिस एरिया पे एक व्यक्ति की मौत, एक क्लाइंबर की मौत हुई, मतलब एक पर्वतारोही की मौत हुई, वो साउथ कोल पे था। And the second one whose name was Mohan Singh, और दूसरा व्यक्ति जिसका नाम मोहन सिंह था, वॉज सेव्ड बाय संतोष, वो बचाया गया santosh Yadav के द्वारा। As she shared her oxygen with him. जब आप ऊपर, इतना ऊपर जाते हो तो आपको पता ही है ज़्यादा ऊपर जाने पे आपको ऑक्सीजन उतनी मात्रा में नहीं मिलती है, तो इसीलिए लोग ऑक्सीजन बॉक्स ले जाते हैं, ऑक्सीजन, ऑक्सीजन का जो टैंक देखते हो वो ले जाते हैं, टैंक में छोटा वाला टैंक जो पीठ पे आप रख सकते हो वो टैंक लेके जाते हैं। तो santosh Yadav ने शेयर किया था, मतलब अपना, तो चलो इतनी मतलब दुनिया में जहाँ लोग अपना पैसा नहीं शेयर करते, उन्होंने अपनी मतलब ऑक्सीजन यानी कि ज़िंदगी कह सकते हो, अपनी ज़िंदगी उन्होंने शेयर की थी। किससे शेयर की? मोहन सिंह से, जिन, जिनको इन्होंने बचा लिया। एक क्लाइंबर तो मर गया और एक क्लाइंबर को मोहन सिंह जो था उसको इन्होंने बचा लिया। कैसे बचा लिया? अपने ऑक्सीजन शेयर करके। किससे? उस व्यक्ति यानी मोहन सिंह से, ठीक। और इसीलिए उनको पुरस्कार भी मिला था। Sixteen question, what record did Santosh set? कौन सा रिकॉर्ड संतोष ने बनाया?
तो Santosh set a record of scaling the Mount Everest twice. दो बार माउंट एवरेस्ट को चढ़ाई करने पर ये आ, उन्होंने रिकॉर्ड बनाया। That was the only done that was only done by her in the world. अब पूरी दुनिया में ये सिर्फ यही करने वाली थी दो बार। दो बार कोई माउंट एवरेस्ट पर नहीं चढ़ा था, ये पहली महिला थी जो दो बार चली थी। पहली महिला बोल सकते हो या पहला व्यक्ति। Seventeen question, which award was bestowed upon her. कौन सा अवार्ड उनको सुशोभित किया गया, यानी उसको उनको दिया गया कह सकते हो, मोटी भाषा में दिया गया और एकदम एग्जैक्ट वर्ड टू वर्ड जाओगे तो बोलोगे सुशोभित किया गया, तो उनको दिया गया। तो one of the nation top honours, मतलब कि देश का आ, मतलब एक टॉप ऑनर सम्मान बोल सकते हैं। जैसे मान लो पांच टॉप ऑनर होते हैं तो जैसे भारत रत्न आता है पहले नंबर पे, ठीक है, तो वैसे ही तीसरे या चौथे नंबर पे आता है ये पद्मश्री, जो इनको मिला था इनकी बहादुरी पे, जो उन्होंने किया था जब सेकेंड बार वो चढ़ने गई थी तब। तो इसको लेकर या दो बार उन्होंने चढ़ाई की और जिस परिस्थिति में वो अपनी परेशानी झेल कर वो इतनी महान काम उन्होंने किया, तो इसलिए उनको देश का one of the top, one of the nation's top, यानी देश का आ, बोल सकते हो ना कि कई सारे बड़े अवार्ड, सबसे बड़े अवार्ड में से इनको एक अवार्ड या एक सम्मान दिया गया पद्मश्री, और यही यही चीज़ था, यही अवार्ड उनको बेस्टॉयड अपॉन हर बोल सकते हो, या उनको ये उपाधि दी गई या ये सम्मान दिया गया। एटीन वही question, sorry eighteen question, what were her feeling, उनका फीलिंग क्या था when she was literally on the top of the world, मतलब जब वो सबसे ऊपर थी, अर्थात देखो अब माउंट एवरेस्ट से बड़ा तो कोई माउंटेन है नहीं, तो इसका मतलब ये है कि माउंट एवरेस्ट सबसे ऊंचा जगह है अर्थ पर जहाँ से आप नीचे देख सकते हो। पर मैं पहाड़ की बात कर रहा हूँ, तो वही है कि कौन क्या फीलिंग उनको उस समय आई थी। When she was literally on the top of the world, जब वो सच में दुनिया के सबसे ऊपरी पॉइंट पे थी, यानी सबसे दुनिया दुनिया के सबसे ऊपर टॉप पे थी, हर फीलिंग वॉज इनडिजायरेबल, वो जो उनकी इच्छा थी वो इनडिजायरेबल, मतलब जिसकी वो इच्छा, तब जिसके बारे में वो सोच भी नहीं सकती थी, वैसी इच्छा उनके अंदर फीलिंग आ रही थी। मतलब कि जैसे, जैसे मतलब होता नहीं कि हम लोग मैच खेलते हैं, हम लोग सोचते हैं यार हम लोग जीत जाएंगे तो हम लोग को ट्रॉफी मिलेगा, हम लोग को ये मिलेगा वो मिलेगा, लेकिन जब आप जीत जाते हो तो उस समय की जो खुशी होती है, प्लानिंग तो किए रहते हो कि हम जीत जाएंगे तो ये करेंगे वो करेंगे, लेकिन जो आप जीत जाते हो तो उस समय जो खुशी होती है वो होती है इनडिजायरेबल, यानी कि आप सोच भी नहीं सकते हो कि कैस, कैसी खुशी आपको उस समय मिलती है। ठीक वैसे यहाँ पर भी है, उन उनको इनडिजायरेबल खुशी वहाँ मिली थी जब वो सबसे ऊपर टॉप पर गई थी, यानी इनडिजायरेबल मतलब जिसकी वो उन्होंने कल्पना भी नहीं की हो, वैसी उनको फीलिंग आ रही थी उस समय। Nineteen question, how can you say she was also a फ्रिवेंट इन्वायरमेंटलिस्ट। फ्रिवेंट मतलब एक अच्छी या एक सही इन्वायरमेंटलिस्ट यानी सॉरी इन्वायरमेंटलिस्ट मतलब पर्यावरण बोल सकते हो, पर्यावरण के लिए जो काम करते हैं उनको बोलते हैं इन्वायरमेंटलिस्ट। तो आप कैसे कह सकते हो कि वो एक इन्वायरमेंटलिस्ट भी थी, एक अच्छी फर्वेंट मतलब अच्छी इन्वायरमेंटलिस्ट इन्वायरमेंटलिस्ट थी, ठीक है। तो इसका आंसर होगा वी कैन से, हम कह सकते हैं she was she was also a fervent environmentalist in sorry क्या हो रहा है ना, जल्दीबाजी बोलने में ऐसा गड़बड़ हो जा रहा है, इतना लंबा वर्ड है, इन्वायरमेंटलिस्ट होगा। तो हम ये कह सकते हैं कि वो एक अच्छी इन्वायरमेंटलिस्ट थी। एज जैसे she collected and brought down, उन्होंने कलेक्ट किया, इकट्ठा किया और लेकर आई 500 किलोग्राम यानी 500 kilo garbage from the Himalayas. Himalaya जहाँ वो चढ़ी थी, माउंट देखो माउंट एवरेस्ट क्या है, एक पीक का नाम है, एक चोटी का नाम है, हिमालय पूरे पहाड़ का नाम है। तो जो हिमालय जितने भी उनको कचड़े उनको मिले, लगभग 500 किलोग्राम कचड़े वो लेकर आई थी। कहाँ से? हिमालय से। यानी कि एक तरीके से उन्होंने क्या किया, उन्होंने पर्यावरण को साफ किया। तो इसलिए हम कह सकते हैं कि वो एक फर्वेंट इन्वायरमेंटलिस्ट थी, एक अच्छी पर्यावरण को मतलब पर्यावरण का ध्यान रखने वाली थी, ठीक है। तो ये जो 19 क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन आप देखो, समझो, कोई और डाउट परेशानी हो तो आप मुझसे पूछे। ये राजीव प्रकाशन की बुक से मैंने लिखा है, तो इसका और कोई क्वेश्चन आप पूछना है तो आप वो भी पूछ सकते हो। एट लास्ट आपने ये पूरा वीडियो देखा, उसका उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो को शेयर करें अपने दोस्तों के साथ, चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि नेक्स्ट वीडियो भी जल्द ही आपको मिलने वाली है। क्लास मतलब class 9 का जो आठवां लेसन है उसका सेकेंड पार्ट का questionanswer का। At last thank you so much for watching this video.